Turkey जो है हमेशा से आतंकियों का पनाहगाह रहा है और Turkey को नेटो से निकालकर बाहर फेंक देना चाहिए।
देख लेना चाहिए ना कि दुश्मन कौन है हमारा, छोटे है या बड़े है। अब चूंटी हाथी से पंगा ले, हाथी को तो कुछ भी नहीं होगा।
ये कैसे लोग हैं, ये कैसे लोग हैं जो ये समझते हैं कि भाई हमें अपनी ही मुल्क की कुर्बानी दे देनी चाहिए।
ये जो जिस ज़मीन पे आप खड़े हुए हैं इस टाइम, जिस पे आपने पाँव रखे हुए हैं, ये हिंदुस्तानी ज़मीन है।
Turkey कहता है कि इंडिया ये तो गलत कर रहा है, अजरबैजान भी चीखने लग गया, इंडिया भी कहता है ज्यादा मत समझा, मुझे भी पता है कौन गलत कर रहा है और कौन ठीक कर रहा है, बेटा समझा मत, अपने काम से काम रख।
ठीक है, उस पर वो जेलसी कर रहे हैं, तो फिर जिसकी वजह से इंडिया तो एक सुपर पावर है, एटॉमिक पावर है, ठीक है, और इतना बड़ा मुल्क है, वहाँ की मंडियाँ, वहाँ की हर चीज़, ठीक है, और वहाँ पे उसके साथ हसद करते हैं, तो इंडिया से देख लें फिर उनके साथ क्या करते
क्योंकि वो फॉरेन पॉलिसी जो है वो मुल्क के लिए अच्छी है, Bharat के लिए अच्छी है। क्वेश्चन ये आता है कि राहुल गांधी वही फॉरेन पॉलिसी चाहते हैं जो नरेंद्र मोदी चाहते हैं। राहुल गांधी वही फॉरेन पॉलिसी चाहते हैं जो नरेंद्र मोदी चाहते हैं। है ना, है ना टेक्निकल बात।
तो अटेंशन है वो डाइवर्ट हो जाए जी, हमने तो जहाद के लिए, देखिए आपने क्या जहाद करना है। आपके जो है ना वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हमारे जो हैं जनरल बाजवा साहब और जनरल उनसे पहले जो थे उनके स्टेटमेंट्स हैं कि आप जो है ना वो पाकिस्तान आ, पाकिस्तान रेजिस्ट नहीं कर सकता पंद्रह दिन से ज़्यादा जंग को।
इंडिया से पंगा लेना सिर्फ पाकिस्तान की बस की बात है, क्योंकि पाकिस्तान उनके आगे एक मजबूत दीवार की तरह खड़ा हो जाता है, ठीक है, क्योंकि पाकिस्तान में हर चीज़ की अपनी अवेलेबिलिटी भी मौजूद है ना।
अगर Turkey खेल सकता है गेम कश्मीर में, अगर कश्मीर के बारे में Turkey बयानबाजी कर सकता है, तो Turkey की नाक के नीचे Bharat भी आग लगा सकता है।
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों, पाकिस्तान के साथ साथ अब Turkey भी बर्बाद होने वाला है अगर ये काम हो जाता है तो। दरअसल बात यह है कि Turkey को नेटो से बाहर निकालने का एक प्रस्ताव सामने आया है। एक यूरोपियन कंट्री के एक नेता ने ऐसा प्रस्ताव रखा है कि Turkey जो है ना वो टेररिज्म को सपोर्ट करता है, जिसकी वजह से उसको नेटो से बाहर निकाल देना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो Turkey के बुरे दिन शुरू हो जाएंगे। इसी के ऊपर हम ये वीडियो देखने वाले हैं। पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
नीदरलैंड्स के भावी प्रधानमंत्री की तरफ से ये ट्वीट इस बात को दर्शा रहा है कि उन्हें Turkey से कितना प्रॉब्लम है। उन्होंने अपने सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर लिखा है कि Turkey जो है हमेशा से आतंकियों का पनाहगाह रहा है और Turkey को नेटो से निकालकर बाहर फेंक देना चाहिए। ये बयान है नीदरलैंड्स के भावी प्रधानमंत्री और धूर दक्षिणपंथी नेता, इस्लाम विरोधी नेता गीर्ट विल्डर्स का।
गीर्ट विल्डर्स लगातार Bharat को लेकर भी लिखते हैं और Bharat के वो हिंदुओं का बहुत सम्मान करते हैं। विल्डर्स इस्लाम को लेकर तीखी आलोचना और कठोर अप्रवासन नीतियों की वजह से कई बार सुर्खियों में बने रहते हैं, लेकिन इस बार उन्होंने सीधे तौर पर Turkey को ही निशाना बना दिया। उन्होंने कह दिया कि Turkey जो है वो फंडर है, सेंचुरी है और वो पनाहगाह है आतंकियों का। उसी के छाए में आतंकी देश और आतंकी पनपते हैं।
उस पर वो जेलसी कर रहे हैं, तो फिर जिसकी वजह से इंडिया तो एक सुपर पावर है, एटॉमिक पावर है, ठीक है, और इतना बड़ा मुल्क है, वहाँ की मंडियाँ, वहाँ की हर चीज़, ठीक है, और वहाँ पे उसके साथ हसद करते हैं। तो देखें उन्होंने कहा है कि भाई इंडिया पे डिस्कवर हो गया, ठीक है, तो उनके ठप हो गया, ठीक है, उनके बारे में बातें की हैं, तो फिर वो यूनिटी उनकी इतनी थी, उस उस कौम की यूनिटी इतनी थी कि उसने वाकई उनको करप्ट करके रख दी है, ठीक है।
हमारा बिजनेस तो ठप। हाँ। हाँ। तो इसका मतलब है कि इंडिया से पंगा लेना जो है वो किसी के बस की बात नहीं है या किसी के लिए भी जो है वो बियरेबल नहीं है।
नहीं है बिल्कुल, इंडिया से पंगा लेना सिर्फ पाकिस्तान की बस की बात है, क्योंकि पाकिस्तान उनके आगे एक मजबूत दीवार की तरह खड़ा हो जाता है, ठीक है, क्योंकि पाकिस्तान में हर चीज़ की अपनी अवेलेबिलिटी भी मौजूद है ना, टूरिज्म पाकिस्तान में हर ईच एंड एवरीथिंग पाकिस्तान में अवेलेबल है, ठीक है, तो इस वजह से मालदीव में तो सिर्फ और सिर्फ टूरिज्म ही था, अदरवाइज और कुछ भी नहीं था।
<laughs> अच्छा।
इस वजह से
और वो भी उन्होंने इंडिया से पंगा लेकर अपना तबाह कर लिया। कि अगर पाकिस्तान में यूनिटी आ जाए तो क्या ही हो, क्योंकि अभी तो फिलहाल पाकिस्तानियों में यूनिटी ना नज़र आ रही है और ना ही हमें हुब्बुल वतनी नज़र आती है। लेकिन हम ये कहते हैं भाई हम में तो भाई जज्बा कूट कूट के भरा हुआ है और बॉर्डर पर हमारे फौजी की टांग इंडियन फौजी से ज़्यादा ऊंची होती है।
ये आज तक हमारी कौम वो है ना जो सिर्फ टांग तक ही फंसी हुई है, ठीक है, कि जिसकी टांग ऊंची है वो ऊंचा हो गया, नहीं, ये टांगों से ज़रा नीचे आए तो फिर कहीं आगे चल के कुछ और देखें। ए, मेरे ख्याल में तो ये टांगों तक ही महदूद कौम है, यूनिटी बिल्कुल भी नहीं है।
आपको नहीं आपको नहीं लगता कि हमें इंडिया के साथ ये दुश्मनी छोड़कर दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहिए? दुश्मनियों में क्या रखा है? ऑलरेडी पाकिस्तान अपने तारीख के बदतरीन मुआशी बहरान से गुजरा है, पाकिस्तान के हालात बड़े ख़राब हैं, हमारे में मुल्क में ना इन्वेस्टर आ रहा है ना डेवलपमेंट हो रही है और इंडिया के अंदर हर चीज़ मैन्युफैक्चर हो रही है, आईफोन वहाँ पे बन रहा है, टेस्ला वहाँ पे बन रही है। तो आपको नहीं लगता कि हमें इंडिया के साथ एक दोस्ताना ताल्लुकात कायम करने चाहिए?
करने तो चाहिए, ये बात तो आपकी बिल्कुल ठीक है, इंडिया के साथ हमें दोस्ताना, क्योंकि जो पड़ोसी मुल्क होते हैं उनके साथ दोस्ती अच्छी लगती है, दुश्मनी नहीं अच्छी लगती, ठीक है। अब जिससे दुश्मनी करनी चाहिए उससे तो दोस्ती कर रहे हैं, जैसे इसराइल है, ठीक है, वहाँ पे वो मुसलमानों को मार रहे हैं, हम उनसे दोस्ती कर रहे हैं और इनसे दुश्मनी कर रहे हैं।
दुनिया की तारीख के अंदर ऑपोजिशन लीडर भी होते हैं, लीडर ऑफ द हाउस भी होते हैं, लेकिन पाकिस्तान की ऑपोजिशन जो है वो डिफरेंट है। पाकिस्तान के अंदर जो नई हुकूमत बन रही है वो तो आईएमएफ प्रोग्राम के लिए जा रहे हैं, बिकॉज हमने इस जनवरी तक, इस जून तक तकरीबन 24 अरब डॉलर के कर्जे देने हैं और पाकिस्तान जो है वो आईएमएफ प्रोग्राम में जाना चाह रहा है। लेकिन पाकिस्तान के जो अपोजिशन लीडर हैं इमरान खान साहब, अपोजिशन लीडर तो अब नहीं है लेकिन बड़ी अपोजिशन पार्टी है, उस पार्टी ने आईएमएफ को ख़त लिख दिया है और कहा है कि पाकिस्तान को पैसे ना दें, इससे पहले क्या कराएं, वोट ऑडिट करवाएं। अगर पाकिस्तान वोट ऑडिट करवाता है तो ठीक है, अदरवाइज कोई बात नहीं है। अगर पाकिस्तान को पैसे ही ना दिए जाएं, मैं समझता हूँ इससे बड़ी मुल्क दुश्मनी कोई भी नहीं हो सकती। अब मज़े की बात देखें, Bharat में बैठे हुए लोग हंस रहे होंगे पाकिस्तान के ऊपर कि यार ये कैसा मुल्क है जो अपने ही मुल्क को डिफ़ॉल्ट करना चाहता है। ये कैसे लोग हैं, ये कैसे लोग हैं जो ये समझते हैं कि भाई हमें अपनी ही मुल्क की कुर्बानी दे देनी चाहिए। बेसिकली इमरान खान साहब की पॉलिटिक्स ये है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाए, जब पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करेगा तो उसके बाद वो क्या करेंगे, फौज कमज़ोर होगी। So in fact he wants to weaken the army of Pakistan, और पाकिस्तान की आर्मी को कमज़ोर करने के लिए वो समझता है कि डिफ़ॉल्ट करवाएं पाकिस्तान को। वो जब उनके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया था तो तब भी वो चाहते थे कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाए, क्योंकि उन्होंने जाने से पहले आईएमएफ के जितने भी मुआहदे किए थे सबको तोड़ना शुरू कर दिया, और वो इस तरह कि उन्होंने अवाम को मैसिव सब्सिडी देनी शुरू कर दी, पेट्रोल प्राइसेस सस्ती कर दी, पेट्रोल की कीमतें कम कर दी। हालांकि आईएमएफ कह रहा है कि आप पेट्रोल की कीमतें कम नहीं कर सकते, और अभी वो कह रहे हैं कि मैं तो जेल में हूँ, लेकिन मैं जेल में हूँ लेकिन क्या होगा, वो कह रहे हैं कि मुझे इस चीज़ से कोई गर्ज नहीं है कि कौन हुकूमत बनाता है कौन हुकूमत नहीं बनाता, मुझे इस चीज़ से गर्ज है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करे। ये है उनका प्लान। Bharat के अंदर राहुल गांधी जो हैं वो एक इम्पॉर्टेंट पार्टी के ऑपोजिशन लीडर हैं। कभी मैंने उनसे तो नहीं सुना कि नरेंद्र मोदी बाहर जाके तो बेइज्जत हों या उनकी बाहर जाके इंसल्ट हो। मैंने और मुल्कों में भी कभी भी लीडरशिप के हवाले से ये नहीं सुना।
तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और दरअसल इस वीडियो की शुरुआत में जो आपने वीडियो क्लिप देखी है जहां पर बताया जा रहा है कि नीदरलैंड के जो होने वाले प्रधानमंत्री हैं गीर्ट विल्डर, उन्होंने इसको लेकर ट्वीट करके भी जानकारी दी है और यूरोपियन यूनियन के जो सभी देश हैं उनको ऐसा कहा है कि जो Turkey है उसको जो है ना बाहर निकालने की ज़रूरत है, क्योंकि Turkey जो है ना लगातार टेररिज्म को सपोर्ट कर रहा है। और गीर्ट विल्डर जो है उनके बारे में आपको जानकारी होगी, वो कैसे नेता हैं, किस प्रकार की बयानबाजी वो करते रहते हैं। तो उन्होंने एक बार फिर से ऐसा बयान देकर जो है ना पूरी तरीके से पूरे यूरोपियन यूनियन में और दुनिया भर में जो है ना उनका जो ये बयान है ट्विटर जो एक्स के ऊपर जो उन्होंने पोस्ट लिखी है वो पूरी दुनिया के अंदर वायरल हो चुकी है। इसके अलावा आपने वीडियो के अंदर अलग-अलग प्रकार की वीडियो क्लिप भी देखी है, जहां पर आपने वीडियो के एंड में जो पाकिस्तान के पत्रकार हैं कमर चीमा उनको भी सुना है। वो यहाँ पर दरअसल बात कर रहे हैं इमरान खान को लेकर जो अभी जेल में है। उन्होंने एक बयान दिया है कि पाकिस्तान जो है ना अभी आईएमएफ के पास जाने वाला है, तो उन्होंने ऐसा बयान दिया है आईएमएफ को लेकर कि आईएमएफ पाकिस्तान को पैसा ना दे।
और इससे पहले और कड़े मुआहदे जो है ना वो पाकिस्तान से करवाए जाए, तो उसको लेकर भी यहाँ पर डिस्कस किया जा रहा था। बाकी आपने पूरी वीडियो देखी है, अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलेंगे हम अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।